नमस्कार, जानते हैं कुछ महत्वपूर्ण बातें जनाधार बैंक डिटेल के बारे में और आधार वेरिफिकेशन के बारे में। सबसे पहले हमें चार चीज़ यहाँ ऑथेंटिक करनी है, जिसमें अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर सबके पास मिल ही जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बात आती है आधार कार्ड की, तो आधार कार्ड सबके बनवाने अनिवार्य हैं। ऑथेंटिक नहीं हो रहे, वेरीफाई नहीं हो रहे, इसका मतलब ये है उनके आधार और जो shala darpan पे डिटेल दे रखी है उनका मिसमैच है। ऐसे ही जनाधार है, आधार हो जाएगा, हो सकता है जनाधार में मिसमैच हो, इसके कारण नहीं हो पा रहा है। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात थी बैंक डिटेल की। अब जिन बच्चों का आधार कार्ड है इसको यहाँ से कॉपी कर लीजिए आप। कॉपी करने के बाद यहाँ देखिए हमें डिटेल भरनी है जनाधार आईडी और जनाधार मेंबर आईडी। जिन बच्चों का आधार कार्ड है आप यहाँ बच्चों को बिना भेजे उनसे आप क्लिक है टू नो जनाधार डिटेल, यहाँ पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसे पेस्ट करेंगे, गेट जनाधार आईडी। देखिए परिवार पहचान संख्या, जनाधार आईडी, जनाधार मेंबर आईडी दोनों आ चुकी है, जो हमें वहाँ फिल करनी है। ये दोनों डिटेल हमें यहाँ फिल करनी है। देखिए यहाँ जनाधार आईडी, जनाधार मेंबर आईडी, ये काम तो हो गया फिनिश, ताकि बच्चे भी परेशान नहीं हो जिनके आधार हैं। जनाधार आईडी, जनाधार मेंबर आईडी खुद निकाल लीजिए। अब बात करते हैं बैंक डिटेल की, कि यहाँ दे रखा है डिटेल में कि जनाधार में जिस बच्चे का बैंक डिटेल दे रखी है वो उसको ऑटोमेटिक उठा लेगा, अन्यथा विद्यार्थी की बैंक डिटेल को दर्ज कर प्रमाणीकरण करें। इसी प्रकार विद्यार्थियों के कॉन्टैक्ट डिटेल को भी दर्ज कर प्रमाणीकरण करना है। को शिक्षक पूछ रहे हैं कि क्या पेरेंट्स की बैंक डिटेल हम Add कर सकते हैं, तो हमें सिर्फ स्टूडेंट की बैंक डिटेल ही लगानी है। इसकी डेट काफ़ी पड़ी है, ये देखिए सोलह को आदेश आया था और इसकी अंतिम दिनांक जो है पंद्रह जनवरी है। हो सकता है इसके संदर्भ में कुछ और आदेश आ जाए। जैसे ये न्यूज़ अपने लिए इंपॉर्टेंट है, वैसे ही सभी शिक्षकों के लिए इंपॉर्टेंट है। वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए आप। पंद्रह जनवरी तक कोई ना कोई नई न्यूज़ आ जाएगी, तब तक जनाधार आधार ऑथेंटिक कीजिए। कोई समस्या है तो बच्चों को बताएं ताकि जहाँ तक संभव हो वो एडिट करवा सकें, और कॉन्टैक्ट डिटेल है वो सबकी वेरीफाई कर दीजिए। जो डिटेल वेरीफाई हो रही है उनको कर दीजिए। बैंक डिटेल अभी माता पिता की Add मत कीजिए। स्टूडेंट की मांगी है तो कोई नया आदेश आ जाता है कि बच्चों के, छोटे बच्चों के हो सकता है कि बैंक अकाउंट नहीं खुलें तो इस संदर्भ में दिक्कत आएगी उनको, तो इसलिए एक बार आप रुकिए, जो डिटेल है उसको वेरिफिकेशन कीजिए और जो रह गई हैं उनको नए आदेश तक आप एक बार शांति रखिए, देखते रहिए। जैसे नई न्यूज़ आती है मैं डाल दूँगा। धन्यवाद।